हांजी स्वागत है आपका अपके अपनी यूट्यूब चैनल सक्सस टोक्स विद कन्नू में होप सो आप बहुत बढ़िया होंगे और अपने एक्जाम्स की तियारी भी साथ की साथ कर रहे होएंगे देखिएगा आज की जो विडियो है वो बहुत ज़्यादा खास रहने वाली है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो आज के समय पर यूट्यूब से या किसी पेड कोर्स से पढ़ रहे हैं या किसी ओफलाइन क्लास में पढ़ रहे हैं तो भी बहुत ज़्यादा इ इसको क्योंकि आपको कंटेंट अच्छा नहीं लगता तो वो समय कैसे बचा सकते हैं यूट्यूब पे हम कैसे पढ़ सकते हैं उस चीज की हम यहाँ पर बात करेंगे तो देखेगा यूट्यूब पे मान लिजे कि आप पॉलेटी पढ़ रहे हैं ठीक है आपने क्या किया आप quality पढ़ रहे हैं, GKGS कर रहे हैं, quality पढ़ रहे हैं, quality में आपने सर्च किया best quality for किसी भी exam, dash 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 जो आप कर रहे हैं, किसी भी exam की preparation आप कर रहे हैं, चाहे railway, SSC, HSSE, चाहे किसी भी exam की preparation कर रहे हैं, SSC, GD की कर रहे हैं, तो आपने सर्च किया माल लीजे कि आपके सामने चैप्टर आ गया Constitution का सबसे पहले ठीक है या फिर Constitutional Assembly लगा लीजे सविधान सबा ठीक है क्या लगा लीजे आप सविधान सबा तो देखे बचे सबसे पहली बात जो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूंगी वो यह है कि जब आपने इसकी वीडियो सर्च की तो आपने दस मिनट के लिए किसी टीचर की वीडियो देखी आपको कंटेंट पसंद नहीं आया आप फिर क्या करेंगे उसके नीचे किसी दूसरे टीचर की वीडियो दे रखी होएगी आप वो खोलेंगे फिर किसी तीसरे टीचर की वीडि के लिए ठीक है लेकिन देखिए जितने भी बच्चे एक्जाम की प्रिपरेशन करते हैं क्या सबका रिजल्ट आता है नहीं आता रिजल्ट आता है टू परसेंट या फिर थ्री परसेंट लोगों का वो ऐसा क्यों होता है उसका रिजल्ट क्या है वो ऐसा अलग क्या करते हैं और दूसरे बच्चे जो है उनका रिजल्ट नहीं आता ठीक है पेपर पास नहीं होता या नहीं कि रिजल्ट तो सब कही आता है तो यहां पे मेन मुद्दा जो है वो क्या है एक बुक का है आप माल लीजे यूट्यूब से प्रिपरेशन कर रहे हैं आप कोई भी चैप्टर पढ़ रहे हैं किसी भी चीज को पढ़ रहे हैं तो सबसे पहले तो देखेगा पॉलिटी आपके पास में मैंने एक्जाम्पल लिया है उसके बाद में हम मैत का देखेंगे क्योंकि एक ठीओरी का सब्जेक्ट हो गया और एक न्यूमेरिकल का सब्जेक्ट हो गया भी बुक में होते हैं या किसी भी एक्जाम में आते हैं क्या वो सारे के सारे चäप्टर उस टीचर ने पढ़ाएं हैं सबसे पहली बात हो ये तो यहाँ पे देखेगा आप चाप्टर ऐसे नहीं सर्च करेंगे पॉलेटिफ बॉर दिस एक्जाम पॉलेटिफ वर दिस एक्ज सब्जेक्ट के लेकिन कंटेंट कभी नहीं बदलता यह अपनी दिमाग से एक स्टेंडर बुक लेकिया यह हर एक सब्जेक्ट की ठीक है उसके बाद में उसके चैप्टर से हैं यूट्यूब पे सर्च कीजिए सर्च करने से पहले माल लीजिए मैंने सविधान सभा को ही पढ एक बार रफली अपने दिमाग से बुक में जो कंटेंट दे रखा है वो छाप लिया अपने दिमाग में थोड़ा थोड़ा की हां जी सविधान सभा में क्या होता है कितने मेंबर थे सविधान सभा की पहली बैठा कों थी बजूरुक सदस्य सचीदानन सीना था वो पहली बना था राजिंदर परसाद पर्मानेंट जो है वो चेर्मेन बना कॉंस्टूशनल एसेंबली का तो वो मीन मीन बाते मैंने छाप ली अपने दिमाग में उसके बाद में मैंने जब वीडियो को सर्च किया तो मैंने देखा कि इस बंदे ने जो बुक में मैंने बाते हैं तब आप जाके मानना कि भी हां जी ये कंटेंट बहुत जादा अच्छा है और इसको मैं रेगुलर्टी में फोलो कर सकता हूं या कर सकती हूं एक बात तो ये दूसरी बात यहां पे जो ध्यान देने वाली है वो क्या है कि आप क्या करेंगे बुक को पड़ते ही और क्या बोलते हैं वीडियो को देखते ही नोट्स कई तो बुक को पड़ते ही नहीं है बहुत रेयर लोग हैं तो नोट्स बनाना शुरू कर देते हैं फटा फट फटा फट नोट्स बनाएं नहीं ऐसा करना गलत है ये वो बच्चे होते हैं जिनका एक्जाम यहीं 70-75 नंबर आते है वो ये बच्चे होते हैं जो सिधा content copy में छाप लेते हैं उससे पहले आपको PYQ सर्च करने है माल लिजे कि सविधान सभा से पहले paper में question कौन से आई हुए है या सविधान सभा से practice question लगाईए सबसे पहले उसके बाद में देखिए कि जो content आपने पढ़ा है वो बिल्कुल okay है paper में आ सकता है उसको फिर notes में उतारिए ऐसे करेंगे त्यारी तब बाद बनेगी अब बहुत math एक ऐसा subject है जिसमें मतलब की जिसका आप ऐसे लगा लीजिए बहुत सारे अलग-अलग rules से सवाल बनते हैं आपने percentage का chapter शुरू कर लिया percentage करी आपने ठीक है percentage की और math के लि बिना exam करा है खोई नहीं सकता किसी भी book के बिना math में लेकिन बहुत सारे बच्चे जो हैं वो teacher के notes पे depend रहते हैं और सिरफ percentage की video देख लेते हैं नहीं ऐसा नहीं करना percentage करोगे मान लीजी आपने percentage किया तो जब आपने video देख लिए किसी भी teacher की तो उसके बाद में आप book में देखिए या पहले book देख लीजिए कि जितने type percentage के book में बनते हैं exams में क्या उतने ही type करवाई हैं अब important competition exams में कुछ भी नहीं होता important वाड़ा तो मुद्दा ही खतम कर दीजिए हाँ आप एक short cut idea ले सकते हैं पी वाई क्यू से ये सबसे बहतरीन method है कि आप previous year question देखिए कि क कहां कहां से आ रहे हैं किस किस type से आ रहे हैं उसमें ऐसा हो सकते है कि आपकी 50-60% help हो जाए लेकिन ये भी sure नहीं होता कि examiner जो next time exam बनाएगा वो same examiner थोड़ी ना exam बनाता है और कोई examiner होगा तो वो क्या previous year questions को देखकर ही paper बनाएगा या फिर जो syllabus कोई भी मतलब की authority उसे provide करवाती है वो उस syllabus के गोडिंगी exam बना देगा तो इस type से आपको exams की preparation करनी है किसी भी subject की book लीजिए पहले उसको thoroughly पढ़िए फिर जाके video देखिए PYQ लगाईए practice year question लगाईए आप one month तक कितने भी chapter करो ऐसा करके देख लीजिए और फिर उस chapters में से अगर question गलत आ जाए तो फिर मेर से बात कर लेना ठीक है तो इस type से अगर त्यारी करेंगे तो exam 101% crack होगा अगर video अच्छी लगे तो channel को subscribe कर लेना thank you so much